के मिश्रा जी एक ऐसे जर्नलिस्ट जिन्होंने दशकों तक हिंदुस्तान की राजनीति को बहुत करीब से देखा है।
देखिए, प्रधानमंत्री पद को लेकर बात हो रही है तो मुझे लगता है पहले चुनाव के मद्देनजर बात किया जाए, विषय के मद्देनजर बात किया जाए। अगर इश्यूज सॉल्व होंगे तो एक से एक एलिजिबल चेहरे सबके पास हैं और जो भी शीर्ष और सारे लोग मिलकर चयन करेंगे, जो योग्य हो, जो जुमलेबाज ना हो, जो झूठ ना बोलता हो, जो कोल कपोल भाषण ना देता हो, जिसे इतिहास का थोड़ा बहुत ज्ञान हो,
जैसे दो चार चेहरों के उदाहरण बता दीजिए अभी। विपक्ष में मैडम दो चार चेहरों के उदाहरण, विश्वास मैम दो चार चेहरों के उदाहरण बता दीजिए कौन कौन प्रधानमंत्री बन सकता है।
नहीं जिसे कम से कम ये मालूम हो कि गुरु नानक गुरु नानक और कबीरदास दोनों मगहर में एक साथ चाय नहीं पीते थे गोरखनाथ जी के साथ, ना डिस्कवरी ऑफ इंडिया
आज बता दीजिए मैडम, पूरे इंडिया के पब्लिक की वोटरों की जो
भारतीय
पढ़ा हो,
आशंका है उसको दूर कर
जनता पार्टी में मैं
लेकिन
दीजिए।
बता सकता हूं कि कौन
लेकिन
चार छह
कौन प्रधानमंत्री बन
थोड़ा बहुत
चार छह ऐसे
सकता है।
थोड़ा
कैंडिडेट के नाम बता
उंगली पे गिन
बहुत पढ़ा लिखा हो।
दीजिए
लीजिए।
नहीं, मुझे तो
आप आप राजनीतिक नहीं,
विपक्ष में जो प्रधानमंत्री बन
एक एक
अपने
सकते हैं।
करके
नाम के आगे भारतीय
मुझे तो लगता
ओवरलैप नहीं
जनता पार्टी के
है कि साक्षात्कार
ओवरलैप नहीं।
प्रवक्ता लगा लीजिए।
ही कर दिया जाना चाहिए
आप भारतीय जनता पार्टी के
नहीं, केवल केवल एक
प्रधानमंत्री पद के लिए,
प्रवक्ता लगा
हाँ
टेंटेटिव
लीजिए और
वन बाय वन
नाम बता दीजिए
ओवरलैप नहीं
भारतीय जनता पार्टी की लिस्ट
कि भाई अगर हम
ओवरलैप नहीं। एक फखरुल
बता सकता हूं मैं
जीते तो ये बन
हसन चांद जी
कि मोदी के अलावा कौन कौन
सकते हैं, ये बन सकते हैं।
फखरुल हसन चांद जी हम कूदेंगे नहीं।
प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी में बन सकता है, उसकी भी चर्चा कीजिए,
फखरुल हसन चांद जी कूद करके
बताइए कौन कौन से
उसकी
नहीं आएँगे।
चेहरे हैं
भी चर्चा कीजिए कि मोदी के बाद कौन कौन प्रधानमंत्री बन
ए के मिश्रा जी ने एक सवाल किया है
संभावित।
सकता है।
let Shuchi Vishwas ji let Shuchi Vishwas ji respond let Shuchi Vishwas ji respond.
गिनना शुरू कीजिए, Sushma Swaraj, Rajnath Singh, Nitin Gadkari. आप नाम की बात करेंगे, लिस्ट बता दूंगा कि भारतीय
चीखिए चिल्लाइए नहीं उपद्रवी मत बनिए
इस सवाल का
जनता पार्टी में कितने
अराजक मत
जवाब दे
लोग बस लेकिन
बनिए।
दीजिए आज।
एक बार बहुमत से दूर रहने दीजिए भारतीय जनता पार्टी को, आपको लिस्ट नजर आएगी।
सर एक मिनट। फखरुल हसन चांद जी अराजक मत बनिए। फखरुल हसन चांद जी उपद्रवी मत बनिए बवाली मत बनिए। रुक जाइए सर। शुचि विश्वास जी से सवाल है एके मिश्रा जी ने सवाल किया है let Shuchi ji respond.
जी जी
Shuchi ji.
हाँ जी जी, उन्होंने इतना तेज सवाल किया कि मैं सुन नहीं पाई, लेकिन फिर भी मैं कहूंगी, देखिए
मैं फिर से पूछ देता हूं,
हाँ आप सुन लीजिए।
आपकी मिश्रा जी भक्ति पर मुझे कोई संदेह नहीं है।
शुचि जी सुन लीजिए। हाँ हाँ शुचि जी सुन लीजिए। एके जी।
हाँ हाँ
आपने बोला कि एक से एक, एक से बढ़ के एक एलिजिबल चेहरे हैं कांग्रेस प्लस में, हाँ सारी पार्टियों में जो प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
जी बताएं बताएं। हाँ जी जी
जरा चार पांच के एग्जाम्पल बताइए कि ये भी बन सकते हैं अगर हम जीते, ये भी, ये भी।
हाँ
कौन ऐसे पांच छह मोस्ट एलिजिबल प्रधानमंत्री के चेहरे हैं कांग्रेस और एलाइज में?
हाँ सुनिए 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 सुनिए, बिल्कुल बिल्कुल।
एग्जैक्ट नाम बता दीजिए, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं, नाम बता दीजिए।
देखिए मिश्रा जी, आपकी हाँ हाँ आपकी सुनिए सुनिए सुनिए, आपकी भक्ति पर मुझे कोई संदेह नहीं, किंतु व्यक्ति विशेष की भक्ति नहीं,
अरे मैम
अरे
वहां पर यदि आप
भटकाइए मत, मुझे केवल
तटस्थ
देश
नाम बता दीजिए।
पत्रकार है वो।
की भक्ति करते
राहुल
अरे नहीं नहीं,
तो
He
गांधी, प्रियंका गांधी,
आपके पास
is a neutral journalist.
मुलायम सिंह यादव, ममता
सुषमा स्वराज
हाँ एक मिनट सुन लीजिए
बनर्जी।
नाम का एक बहुत ही प्रबुद्ध चेहरा है, एक सजावटी मिनिस्टर को जिसकी डिग्री भी फर्जी है,
उनको सुन लीजिए।
मैम ये सवाल है ही नहीं।
आप एचआरडी मंत्रालय देते हैं, आपके पास कोई महिला नहीं है जिसे आप सुनिए सुन लीजिए, आपके पास कोई कोई ऐसा चेहरा नहीं है।
अब मैं बोलूं कि बहुत संसद में इतने सारे नेता हैं, यहाँ पे आठवीं पास भी नहीं है। आप मुझे चार नाम बता दीजिए विपक्ष के तरफ से जो संभावित चेहरे हो सकते हैं प्रधानमंत्री के।
नहीं नहीं, अरे आप तो येल यूनिवर्सिटी से graduate information and broadcasting minister, देखिए शोर का कोई प्रत्युत्तर नहीं है, है ना?
जरा ऑल ओवर इंडिया, पूरा देश जानना चाहता है कि विपक्ष के पास चार ऐसे दावेदार कौन है।
नहीं नहीं, raise your, don't raise your voice, improve your argument. Mishra ji, आपके आपकी भक्ति पे मैंने कहा मुझे संदेह नहीं है, लेकिन मोदी जी की भक्ति के बजाय देश की भक्ति करिए।
Ma'am, ma'am this is not the question of bhakti, this is only the logical question. It is my sincere urge and request to you, please tell me on fingertip
This is absolutely bhakti. आप किसी व्यक्ति विशेष
वंदना जी
only
से प्रेरित हैं
आप कुछ
four names of
तो इसमें मैं कुछ नहीं
वंदना जी आप
prime minister candidate,
कर सकती।
कुछ
probable candidate after
क्यों क्यों भाई,
देखिए
2019
हाँ
अरे कैसी बात कर रहे हैं?
if Congress plus is going to win.
क्या दंगा कराना, महिलाओं की जासूसी कराना,
ठीक है आप दोनों ही लोग रुक जाइए।
देखिए हमेशा इस बात को इस
आप दोनों लोग रुक जाइए।
नहीं जस्टिस लोया का मर्डर
अरे
ठीक है शुचि जी।
कराना, सोहराबुद्दीन
मैम सवाल जवाब दे ही नहीं
ठीक है, शुचि
शहाबुद्दीन इशरत
रही है आप।
जी ठीक है, शुचि जी ठीक है, शुचि जी ठीक है।
जहाँ जकिया जाफरी गोधरा स्पून गेट कितने मसले क्या ये सारी योग्यता है भारत के प्रधानमंत्री बनने की?
अच्छा मैं एक सवाल पूछ लूं शुचि जी, मैं एक सवाल पूछ लूं?
चार नाम बता दीजिए।
एक मिनट सर, मैं एक मिनट मैं पूछ लेता हूं।
जी पूछिए पूछिए। जी बताएँ।
शुचि जी, मेरा ऐसा मानना है कि शुचि विश्वास जी एक बहुत ही मुखर नेता और वक्ता हैं, बहुत वोकल हैं आप, वाकपटु हैं आप, जब भी बोलती हैं सब्सटैंशियल बोलती हैं, कभी भी सतही बात नहीं करती, कभी भी हल्की बात नहीं करती हैं।
हाँ हाँ बताएँ बताएँ।
इसलिए मेरा मानना है कि कांग्रेस की तरफ से प्रधानमंत्री कैंडिडेट के लिए आप भी एक बहुत अच्छा चेहरा है। क्या आप भी मानेंगी ये?
होना चाहिए।
बस ये बता दीजिए, आप भी मानेंगी या नहीं मानेंगी?
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया
ये महत्वाकांक्षा है या नहीं है?
देखिए मैं नहीं नहीं नहीं
भाई मैं समर्थन करता हूँ कांग्रेस से
बहुत बढ़िया,
स्वागत है स्वागत है।
नहीं देखिए
ये तो बहुत
स्वागत है अगर
राशिद जी
सुंदर बहुत सुंदर प्रस्ताव
ये ये सूची हो
राशिद जी
है।
जाए तो।
राशिद जी देखिए देखिए राशिद जी
हम्म। भाई तो स्वागत है, अगर सूची जी हो जाए तो बहुत अच्छा है।
अरे बाप रे, ये देखिए संतोष जी,
देखिए राशिद जी
शिवसेना
संतोष जी ने अभी
मैं
इनके नाम शिवसेना का भी समर्थन मिल गया।
समर्थन कर दिया आपके नाम पर, देखिए शिवसेना ने भी समर्थन कर दिया शुचि जी।
देखिए राशिद जी राशिद जी सुनिए। मैं एक सामान्य पढ़ाई से एक सामान्य महिला हूँ, आप सामान्य पढ़ाई से सामान्य पत्रकार हैं। जो व्यक्ति जिस चीज़ को कर रहा है, अगर वो रेशनैलिटी से अपने दायित्व का निर्वहन ही भली भांति कर ले तो वो एक से एक प्रखर योग्यता तक पहुँच सकता है, इतिहास इसका गवाह है।
हम्म हम्म
उसके लिए उसे झूठ का सहारा लेने की आवश्यकता नहीं, चाहे भाग्य के अधीन समझ के, चाहे ईश्वर, चाहे कर्म के अधीन।
ठीक है डॉक्टर वंदना, ठीक है, अब डॉक्टर वंदना पांडे को सुन लेते हैं, दीपक जी को अंत में सुनेंगे, संतोष जी को सुनेंगे।
लेकिन बहुत बड़ा बन जाए
ठीक है शुचि जी।
जी नहीं।
AK मिश्रा जी, आप देख पा रहे हैं, एके मिश्रा जी आप देख ये पा रहे हैं, क्या वाकई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए किसी तरह का राजनीतिक चक्रव्यूह है?
बिल्कुल।
जंतर मंतर पर भी विपक्षी एकजुट हुए, राफेल पर भी करारा वार और करारा प्रहार किया जा रहा है, एसपी और बीएसपी अभी भी अखिलेश यादव के प्रयागराज जाने के, प्रयागराज विजिट को के रोके जाने को लेकर के मुखालफत कर ही रहे हैं। क्या वाकई में नरेंद्र मोदी किसी चक्रव्यूह में हैं?
नहीं, इसको राजनीतिक चक्रव्यूह तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन उससे भी बढ़ के शंखनाद हो गया है राजनीतिक युद्ध का। दो चार महीने के बाद ये युद्ध होने वाला है, तो अब उस तरफ की सेना ने भी एकदम डिक्लेयर ये कर दिया है कि भाई हम तैयार हैं युद्ध भूमि में आने के लिए। तो दोनों पक्ष युद्ध भूमि में, चुनाव के युद्ध भूमि में पहुँचने वाले हैं। और एक चीज और है, ये बहुत दिनों से देखिए क्या है कि बहुत दिनों से विपक्ष भी कोशिश कर रहा था हम एक हो, समय भी आ गया है, तो अब उनके भी मुहिम में, उनकी भी एक्टिविटी में तेजी आ रही है। आज अगर ये जंतर मंतर पे या कोलकाता में भी देखिए, इनके जितने घटक हैं सब लोग मिल करके एक जबरदस्त तरीके से जो है अपने आप को लामबंद कर रहे हैं। और ये ठीक भी है, उधर भी 10 20 25 पार्टियां हैं, इधर भी 25 50 पार्टियां हैं, ग्रुप तो दोनों तरफ है, एनडीए और यूपीए, ये दो ग्रुप में ही अब की बार लड़ाई होगी और दोनों तरफ से जो है शंखनाद है। हालांकि बीजेपी हमेशा जो है रेडी टू वार, मतलब मोर्चे पे हमेशा तैयार रहती है, ये बीजेपी की खूबी है। मैं इसको बोलूंगा कि हर दिन वो युद्ध की तरह उन्होंने पांच साल में लड़ा है, हर दिन वो बड़े एक्टिव रहे हैं।
हम्म
विपक्ष थोड़ा सा सुस्त रहा, इतने दिनों तक कुछ किया नहीं, लेकिन अब इनको करना पड़ा। तो ये कोई चक्रव्यूह नहीं है, ये ओपन खुल्लम खुल्ला ये शंखनाद है। चक्रव्यूह रचा जाता है तो धरना दे करके इस तरीके से नहीं, वो वार रूम में नेता लोग मिलकर के स्ट्रेटजी बनाते हैं। चक्रव्यूह मतलब एक ऐसी चीज जिसमें लोगों को पता ना हो, लेकिन यहाँ तो खुल्लम खुल्ला हो रहा है।
लेकिन इस चक्रव्यूह में वैभव जी एक चीज तो
तब तो पाकिस्तान से चीनी मंगाते हैं।
सबके साड़ियों की कीमत आकी जाने लगेगी और सबके ड्रेस की कीमत आकी जाने लगेगी।
तो दोहरा चरित्र क्यों है?
अभी मेरे साथी प्रवक्ता ने मंदिर के विषय में बड़ी लंबी बात करी तो एक लाइन में मैं कहना चाहूँगी
या तो फिर संविधान में ये लिख दे कि देश का प्रधानमंत्री इतने ही पैसे का कपड़ा पहनेगा या एक
चलिए
कि भाई
आम आदमी जो
ठीक है।
नाथू राम के वंशज
नहीं नहीं,
गरीब आदमी उठ
हैं और राम
उनका कहना यह है,
के आया हो सत्ता तक नहीं।
मंदिर की बात करते हैं।
इस तरह के ड्रेस
उनका कहना यह है कि मौजूदा राजनीति में
मंदिर बनाना होता है उनकी प्राथमिकता।
ड्रेस।
सिंबॉलिक पॉलिटिक्स में नहीं जाते। एके मिश्रा जी, आपको क्या लगता है मुलायम सिंह यादव ने जो बयान दिया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के कि उनकी चाहत यह है, उनकी ख्वाहिश यह है कि नरेंद्र मोदी दोबारा से प्रधानमंत्री बने, उनके दिल में क्या चल रहा होगा, दिमाग में क्या चल रहा होगा, जबान पर यह वाक्य आया तो क्यों आया, इसके संकेत क्या हैं?
इसका संकेत बड़ा साफ है। आप देखिए, ये वही मुलायम सिंह यादव है। आप जब ये यंग एज में थे, पहली बार मुख्यमंत्री बने थे, दूसरी बार, तब आप इनके behaviour, political behaviour, decision making और इन सबको देखिए। और एक घटना इन्होंने ऐसी करवाई थी और उनकी दृढ़ता देखिए, उन्होंने ऐसा करवाया था। अब इनको पता चल गया। देखिए, राजनीतिक रूप में इनकी पार्टी दो पार्ट में बिखर गई है और शारीरिक रूप से भी देखा जाए तो काफी अक्षम हो रहे हैं, उम्र का तगाजा भी है। तो अब ये यही है कि भैया जैसे शेर होता है और वो बूढ़ा हो जाए तो क्या करेगा?
हम्म।
जब शेर बूढ़ा हो जाता है तो अब अटैक नहीं करता है। ये वही मुलायम सिंह यादव है जिन्होंने जिंदगी भर बीजेपी के विरोध में बोला है और आज इतने मुलायम, एक चीज मैं बता दूं, मैंने वाकई में मुलायम सिंह को पहली बार मैंने असली मुलायम देखा है।
नहीं, बहुत लोग मिश्रा जी, बहुत लोग ये भी कह रहे हैं, बहुत लोग ये भी कह रहे हैं कि सीबीआई के डर से उन्होंने ऐसा कहा होगा। बहुत लोग ये कह रहे हैं कि सीबीआई के डर से उन्होंने ऐसा कहा होगा।
नहीं, वो तो सर देखिए सीबीआई का क्या है, मैं आपको एक बताता हूं।
नहीं नहीं, आपत्तिजनक बात है ये जो लोग कह रहे हैं कि सीबीआई का डर, ये आपत्तिजनक बात
यही आरोप जो है पक्ष में जो रहता है, विपक्ष वाले हमेशा आरोप लगाते हैं संस्थाओं के दुरुपयोग का।
हाँ।
ये बीजेपी ने भी आरोप लगाए होंगे, कांग्रेस ने भी लगाए हैं। अब ये है मजबूरियां बहुत है, बहुत राजनीतिक मजबूरी है, तो राजनीतिक वानप्रस्थ की तरफ जा रहे हैं और वो चाहते हैं कि राजनीतिक वानप्रस्थ का जो मेरा समय है वो शांतिपूर्वक बीते।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि उनके खानदान वालों ने और उनके बेटे ने या शिवपाल यादव ने घुटने टेक दिए।
हम्म।
ये सिंपली है कि भैया अब आप प्रधानमंत्री बनिए, आप हमें शांति से जीने दीजिए, क्योंकि बेटा भी उनके कब्जे में नहीं है, पार्टी पे भी ठीक है, है एक बुजुर्ग है, सम्मान है।
हम्म।
तो एक्टिव पॉलिटिक्स से मुझे लगता है वो विदाई ले रहे हैं और शांतिपूर्व, शांतिपूर्वक राजनीतिक वानप्रस्थ आश्रम में वो रह करके अपनी शेष जिंदगी गुजारना चाहते हैं।
नहीं नहीं, जानकारी दुरुस्त कीजिए, नेताजी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, जानकारी को दुरुस्त कीजिए, नेताजी लोकसभा के चुनाव लड़ेंगे
होने को
वानप्रस्थ ले रहे हैं, चूक गए, बीमार हैं, ऐसे बयान ठीक नहीं।
और आप राजनीतिक मर्यादा को भूल रहे हैं, आप संस्कार को भूल रहे हैं। आज लोकसभा का आखिरी दिन था, नेताजी ने जो भी बात
स्क्रीन पे, स्क्रीन पे जो बोल रहा हो, आ,
सर मैं
कही है,
स्क्रीन पे जो बोल रहा हो उसे लेकर के आइए।
आपको बताता हूं, ये इसीलिए, अब आप सुनिए, इसीलिए इन्होंने ऐसा बोला है कि हमें चुनाव लड़ना है और हम और हमारी जो हमारी इज्जत को रख लीजिएगा।
जो जो भी बात कही है, नहीं नहीं, नेताजी ने नेताजी ने नेताजी ने इससे पहले इससे पहले सरकार के खिलाफ कितनी बात बोली है, उनकी भी, उनको भी याद कीजिए।
सात या आठ सीट पिछली बार बीजेपी के द्वारा छोड़ दी गई थी, इसीलिए मुलायम सिंह ने मोदी को
और नेताजी बूढ़े नहीं हुए, नेताजी धरती पुत्र हैं। नेताजी जब दहाड़ेंगे तो मोदी के
चलिए मैं दो
देखिए,
36 इंच का जो सीना है वो आपको नजर नहीं
मिनट का छोटा सा ब्रेक ले लेता हूँ। एक
मोदी जी को
आएगा। और देश के
काम करते हैं, दो मिनट का
इसीलिए नमन किया है कि
भारतीय
छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं,
मुझे बख्शे रहो,
जनता पार्टी को माननीय मुलायम सिंह यादव की
दो मिनट
आपकी
पार्टी।
का छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे।
दया बनी रहे।
एक सर, बस तीस
राशिद,
ये ये हम भी मानते हैं और
सेकंड में, तीस सेकंड।
बिल्कुल राशिद देखिए, अभी 2019 का चुनाव बड़ा इंटरेस्टिंग होगा।
मजबूत मजबूत विपक्ष होना चाहिए।
विपक्ष डेफिनेटली, मैं बोलता हूं केवल कामना कर लेने से मनोकामना पूर्ण नहीं होती है। चुनाव और ये जो रणनीति है बहुत मतलब बहुत माइक्रो लेवल पे जाके लड़ना पड़ता है।
विपक्ष की मनोकामना बड़ी अच्छी है, हटा भी सकते हैं मोदी या बीजेपी को, लेकिन एग्जीक्यूशन की जब बात आती है तो बहुत सारे मोर्चों पे मैं देखता हूं ये बड़े कमजोर हैं। ये अभी भी यूनाइटेड नहीं है। ये एक ऐसा विपक्ष है जो यूनाइटेड ही नहीं हो पा रहा है, पता नहीं क्यों क्यों इतना देर लगा रहे हैं।
हम्म।
तो मेरी शुभकामना है कि आप लोग भी अच्छे तरीके से, विपक्ष का मजबूत होना भी जरूरी है।
ठीक है। ए के सर, पंडित राजेश मिश्रा।